हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब होंगे फिट एंड फाइन। मैं हूं आपकी maths teacher Aradhana from LearnoHub, a free learning platform where you can learn maths, science, SST absolutely for free at LearnoHub.com. देखिए भाई क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, if m equals to two find the value of. अब यहाँ पर दिए गए हैं हमें थ्री पार्ट्स, तो मैं सारे तो सॉल्व करने वाली नहीं हूँ। आप करेंगे फर्स्ट पार्ट अपने आप से प्रैक्टिस और मैं आपको करके दिखाऊंगी सेकंड एंड थर्ड पार्ट। तो चलिए बच्चों फटाफट देखते हैं अपना सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट में देखिए आपको क्या एक्सप्रेशन दिया गया है भाई, थ्री एम माइनस फाइव। अब ये किस तरह का एक्सप्रेशन है भाई, इसमें कितने टर्म्स हैं, इसमें है दो, तो ये है हमारा बाइनोमियल। ठीक है, अब देखिए इन दोनों के बीच में क्या साइन है भाई, मल्टीप्लिकेशन साइन है, ये तो हम पढ़ते ही आ रहे हैं। तो चलिए जहां पर हमारा m है वहां पर हमें क्या करना है, हमें रखना है अपना m का वैल्यू टू। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेकेंड एंड थर्ड पार्ट का सॉल्यूशन। तो देखिए तो देखिए बच्चों जहां m था वहां पर हमने रख दिया अपना वैल्यू टू, और देखिए सबको पता है कि भाई मल्टीप्लिकेशन हो गया और ये माइनस का फाइव तो एज इट इज आ गया। अब देखिए थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस फाइव और सिक्स माइनस फाइव क्या होता है वन, ये तो आप सभी को पता है। तो ये देखिए चुटकियों में कर लिया ना हमने ये वाला क्वेश्चन सॉल्व। अब करते हैं इसका थर्ड पार्ट। अब देखिए बच्चों यहाँ पर हमारा क्या एक्सप्रेशन है, नाइन माइनस फाइव एम, और ये है भाई बाइनोमियल क्योंकि इसमें है टू टर्म्स। अब देखिए फटाफट हमने यहाँ पर अपने m की जगह पर रख दिया, क्या दिया गया था टू, तो टू रखा और देखिए सॉल्व किया। तो देखिए फाइव टू ज़ा टेन और ये माइनस का है और ये भाई हमारा नाइन कैसा है, प्लस का है, क्योंकि जब हमारे किसी भी वैल्यू के आगे कोई साइन नहीं होता है तो वो किस तरह की वैल्यू होती है, पॉजिटिव वैल्यू होती है। तो देखिए नाइन माइनस टेन और ये आ गया हमारा आंसर माइनस वन। यहाँ पर हमने क्या यूज किया है, इंटीजर कॉन्सेप्ट। तो भाई फटाफट कर लीजिए अपने इंटीजर्स कॉन्सेप्ट को रिवाइज और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो भाई बच्चों अब आ गए अपने क्वेश्चन नंबर वन के फोर्थ एंड फिफ्थ पार्ट में। तो इसमें मैं आपके लिए सॉल्व करूंगी फोर्थ पार्ट और फिफ्थ पार्ट आप करना प्रैक्टिस। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं अपना फोर्थ पार्ट। अब आप सबको मालूम है कि भाई हमें m की वैल्यू क्या दी गई थी, टू। तो जहां कहीं भी हमारा m है वहां पर हम सब्स्टिट्यूट कर देंगे वैल्यू टू। तो चलिए शुरू करते हैं।
अब देखिए एम स्क्वायर है तो भाई टू का स्क्वायर हो गया, यानी इसका क्या मतलब है कि टू हो गया टू टाइम्स मल्टीप्लाई, ठीक है, माइनस का टू और हमारा m का वैल्यू था टू, क्योंकि मैं तो एज it is ही रखती जा रही हूँ, कुछ कर ही नहीं रही हूँ। जहां जहां m है वहां पे भाई साइन को इग्नोर नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर है हमारा ये प्लस का टू, तो हमने फटाफट लिख दिया, और ये देखिए माइनस का सेवन, ठीक है। अब देखिए ये हो जाएगा हमारा, देखिए इसको स्क्वायर करेंगे तो टू इंटू टू क्या हो गया फोर, तो ये हो गया three into four minus four minus seven, तो ये आ गया हमारा ट्वेल्व और ये हमारा एज it is लिख लिया। अब देखिए एक तरीका तो ये है कि भाई अपने सारे जो आपके नेगेटिव वाले वैल्यूज हैं इनको कर लीजिए आप ऐड, क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव होते हैं ऐड, तो चलिए फटाफट कर लेते हैं। तो ट्वेल्व को हमने एज it is रहने दिया और माइनस का सेवन और माइनस का फोर हमने जब ऐड किया तो ये हो गया हमारा माइनस का इलेवन, राइट। अब देखिए यहाँ पर भी भाई हमारा इंटीजर कॉन्सेप्ट हो रहा है यूज, तो इंटीजर कॉन्सेप्ट है बहुत इंपॉर्टेंट, इसको कर लीजिए आप अच्छे से एकदम स्ट्रॉन्ग। अब देखिए ट्वेल्व माइनस वन, अब यहाँ पर तो भाई सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि इसको सब्ट्रैक्ट किया और वैल्यू आ गई हमारी वन। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये क्वेश्चन हो गया होगा आपको अच्छे से क्लियर, और फिफ्थ पार्ट आप करेंगे प्रैक्टिस, और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो भाई बच्चों अब हम आ गए अपने क्वेश्चन नंबर टू पर। तो चलिए फटाफट देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है। If p is equals to minus two, find the value of। अब देखिए यहाँ पर हमें दिए गए हैं थ्री पार्ट्स, तो सारे तो मैं नहीं करने वाली सॉल्व, क्योंकि कुछ आप भी करिए प्रैक्टिस। तो चलिए आप कर लीजिएगा फर्स्ट पार्ट को एज अ प्रैक्टिस और हम करते हैं सेकेंड एंड थर्ड पार्ट को सॉल्व। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए बच्चों भाई p की वैल्यू क्या दी गई है माइनस टू, तो हमें हो जाना है थोड़ा एक्स्ट्रा केयरफुल। तो चलिए जहां पर भी हमारा p variable है वहां पर हम रखेंगे वैल्यू माइनस टू। अब देखिए बच्चों मैंने कुछ नहीं किया है भाई, यहाँ पर p square था और p की वैल्यू है माइनस टू, तो मैंने रख दिया माइनस टू का होल स्क्वायर, ठीक है, या आप इसको माइनस टू का स्क्वायर भी बोल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर भी हमारा कुछ नहीं है तो हमारा, और हमारे सेकंड टर्म में अगर आप देखेंगे तो भाई क्या है फोर पी, तो भाई फोर तो कांस्टेंट वैल्यू है और p की जगह हमने रख दिया अपना माइनस टू और प्लस सेवन, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसको सॉल्व करना है, तो चलिए फटाफट करते हैं। अब आप ये चीज बहुत अच्छे से पढ़ चुके होंगे अपने चैप्टर एक्सपोनेंट एंड पावर्स में कि भाई जब हमारा बेस नेगेटिव होता है और पावर होती है इवन, यानी कि हमारी वो होती है two four six eight and so on की फॉर्म में, तो हमेशा हमारा प्रोडक्ट जो है वो आता है पॉजिटिव। और अगर आपको ये बात नहीं भी समझ में आई है तो देखिए मैंने आपको रिवाइज तो करा दी है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पर हम इसको ऐसे सॉल्व कर लेते हैं, minus three into minus two into minus two.
ठीक है, कुछ नहीं किया मैंने भाई अपने स्क्वायर, क्योंकि माइनस है तो हमें हो जाना है एक्स्ट्रा केयरफुल। और देखिए मैंने माइनस टू का स्क्वायर था तो मैंने उसको टू टाइम्स माइनस टू को मल्टीप्लाई कर दिया। आप देखिए यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि देखिए यहाँ पर ये दोनों जब मल्टीप्लाई होंगे तो यहाँ रिकॉल हो रहा है आपका इंटीजर कॉन्सेप्ट, क्योंकि फोर इंटू माइनस टू वाई क्या हो गया, माइनस एट। लेकिन ये देखिए आप ध्यान से कि ये माइनस एट और यहाँ पर है ये प्लस, ठीक है, और यहाँ पर देखिए ये है हमारा प्लस का सेवन। अब हमें फिर से अपना इंटीजर कॉन्सेप्ट रिकॉल करना है, तो सबसे पहले हम भाई इसको सॉल्व करते हैं। तो इसमें हम अपने सबसे पहले देख लेते हैं कि भाई फाइनल प्रोडक्ट का साइन क्या होगा। तो देखिए minus into minus plus, plus into minus minus, यानी कि सबसे पहले हमने लगा दिया अपना माइनस साइन। अब भाई हम कर लेते हैं अपने नंबर्स को मल्टीप्लाई, जो कि आपको बहुत अच्छे से आता है। थ्री टू जा सिक्स, टू जा ट्वेल्व। अब देखिए भाई यहाँ पर क्या हो रहा है, प्लस इंटू माइनस, देखिए तो ये हो गया माइनस का एट और ये हो गया प्लस का सेवन। क्लियर है ना सभी लोग यहाँ तक? होना भी चाहिए। अब चलिए नेक्स्ट स्टेप नेक्स्ट स्टेप करते हैं। तो देखिए माइनस का ट्वेल्व एंड माइनस का एट क्या हो जाएगा भाई, ऐड हो जाएगा, और ये हो जाएगा हमारा माइनस का ट्वेंटी, और ये देखिए ये प्लस का सेवन तो मैंने टच किया ही नहीं है, एज it is आ गया। मैंने केवल अपने नेगेटिव नेगेटिव वैल्यूज को ऐड कर लिया। अब माइनस का ट्वेंटी और प्लस का सेवन जब आप करेंगे तो क्या होगा, सोचिए सोचिए भाई, यहाँ पर कॉन्सेप्ट आ गया हमारा इंटीजर्स का कि one positive one negative, we always subtract, और साइन जो भी हमारी बिगर वैल्यू है उसके आगे वही है। तो भाई ट्वेंटी माइनस सेवन क्या हो गया, ट्वेंटी माइनस सेवन हो गया हमारा थर्टीन, तो इसका आंसर आ गया माइनस थर्टीन। तो देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन था, हमने कर लिया फटाफट इसको सॉल्व। आप करते हैं इसका थर्ड पार्ट। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपना थर्ड पार्ट। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहला स्टेप है कि भाई जहां भी हमारा पी वेरिएबल है वहां पर हमें उसकी जगह क्या रख देना है, माइनस टू। तो चलिए फटाफट रखते हैं। तो देखिए बच्चों मैंने फटाफट जहां जहां पी था वहां वहां रख दिया माइनस टू। अब क्या करना है, अब हमें इसको करना है बहुत ध्यान से सॉल्व। तो चलिए शुरू करते हैं। भाई देखिए यहाँ पे ये माइनस का टू और ये जो ब्रैकेट में चीजें हैं इनके बीच में क्या साइन है, मल्टीप्लिकेशन साइन है। तो देखिए भाई ये मैंने लगाया और ये देखिए माइनस टू का क्यूब, ठीक है। अब माइनस टू का क्यूब क्या हो गया, minus two into minus two into minus two.
ठीक है, तो बच्चों आपको एक और कॉन्सेप्ट रिवाइज करा देती हूँ जो आपने पढ़ा होगा एक्सपोनेंट एंड पावर्स में कि भाई अगर हमारा बेस है नेगेटिव और पावर है हमारी ऑड नंबर तो हमारा प्रोडक्ट आता है हमेशा नेगेटिव। और अगर आपको ये नहीं समझ में आया, वैसे तो बहुत ही आसान चीज है, समझ में आ गई होगी, तो आप इसको क्या कीजिए, आप बस इसको थ्री टाइम्स माइनस टू को मल्टीप्लाई कर लीजिए। ठीक है, अब नेक्स्ट में देखिए भाई माइनस का थ्री तो हम नहीं टच करेंगे और हमारे ये सारे के सारी चीजें क्या है मल्टीप्लिकेशन में, तो भाई माइनस का टू इंटू माइनस का टू, ये हो गया हमारा माइनस टू का स्क्वायर। ठीक है, अब देखिए प्लस इंटू माइनस हो गया माइनस, और ये देखिए फोर इंटू टू, यहाँ दोनों के बीच में क्या है मल्टीप्लिकेशन, तो ये हो गया माइनस का एट और ये देखिए प्लस का सेवन हमारा एज it is चल रहा है। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम भाई अपने साइन को लिख लेते हैं बहुत ध्यान से। तो देखिए साइन कैसे वर्क होता है, माइनस इंटू माइनस प्लस। ठीक है, आप देखिए ये प्लस का यहाँ गया तो ये हो गया माइनस, और फिर हमारा माइनस इंटू माइनस हो गया प्लस, यानी कि फाइनली हमारा प्रोडक्ट आएगा ये प्लस का, जो कि आप प्लस साइन भी लिख सकते हैं और अगर क्योंकि ये पहला टर्म है आप इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम यहाँ पे इसको सॉल्व कर रहे हैं तो हम साइन को नहीं करेंगे बिल्कुल भी इग्नोर। तो देखिए क्या हो गया, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन। आप देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हम ध्यान देंगे तो ये देखिए सबसे पहले हम साइन की बात कर लेते हैं, तो minus into minus plus, plus into minus minus, तो भाई हमने सबसे पहले लिख दिया साइन। अब तो हमें बस अपनी न्यूमेरिकल वैल्यूज को मल्टीप्लाई करना है, तो थ्री टू ज़ा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, और ये एज इट इज लिख लिया क्योंकि इसमें तो हमें कुछ ज्यादा मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन करना ही नहीं है, एज इट इज लिख लिए। अब भाई बहुत ध्यान देने वाली बात क्या है कि सबसे पहले बिफोर सॉल्विंग हमें पता है कि भाई इंटीजर कॉन्सेप्ट के हिसाब से हमारे पॉजिटिव पॉजिटिव टर्म्स ऐड होते हैं और भाई नेगेटिव नेगेटिव टर्म्स भी ऐड होते हैं। तो चलिए फटाफट हम कलेक्ट कर लेते हैं अपने positive terms and negative terms. तो देखिए ये प्लस का सिक्सटीन तो है ही, ठीक है, और यहाँ से हमने ये अपना एज इट इज साइन के साथ लिया प्लस का सेवन, यहाँ पर देखिए ये माइनस का ट्वेल्व और ये माइनस का एट। क्लियर हुआ होगा, बिल्कुल क्लियर हुआ होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्या आ गया हमारा, इनको हमें ऐड करना है, तो ये आ जाएगा हमारा 23, प्लस का 23 लिख दीजिए, या आप सिर्फ 23 भी लिख सकते हैं, रॉन्ग नहीं है, ठीक है, क्योंकि प्लस साइन है भाई, माइनस तो हम इग्नोर नहीं करेंगे। तो ये देखिए माइनस का 12 एंड माइनस का 8, भाई क्या हो गया हमारा माइनस का 20। अब यहाँ पर देखिए ये 23 प्लस का है और ये माइनस का 20 है, तो भाई यहाँ पर हमारा प्लस और माइनस वाला कॉन्सेप्ट आ गया, और साइन होता है हमारा हमेशा बिगर वैल्यू का फॉलो, तो यहाँ पे हमने किया प्लस, और जब हम इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा 3, तो ये आप लिख सकते हो प्लस का 3 और आप लिख सकते हो सिर्फ थ्री। तो इसका आंसर हो गया हमारा थ्री। तो ये क्वेश्चन भी हो गया होगा आपको क्रिस्टल क्लियर। और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो चलो बच्चों अब हम करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर थ्री। तो फटाफट देखते हैं कि भाई क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है। Find the value of the following expressions when x equals to minus one. आप देखिए भाई माइनस वन की बात है, जब हमारे नेगेटिव नंबर्स आ जाते हैं या आप कह सकते हैं कि हमारे जब इंटीजर्स की बात होती है तो जो नेगेटिव इंटीजर्स होते हैं तो हमें हो जाना चाहिए थोड़ा ज़्यादा केयरफुल। अब देखिए यहाँ पर हैं हमारे फोर पार्ट्स, तो सारे तो मैं नहीं करूंगी, मैं आपके लिए करूंगी केवल थर्ड एंड फोर्थ पार्ट को सॉल्व। फर्स्ट एंड सेकंड आप करेंगे प्रैक्टिस, ठीक है। तो फर्स्ट एंड सेकंड आप कर लेना प्रैक्टिस और हम और आप मिलकर करते हैं थर्ड एंड फोर्थ पार्ट को। तो भाई बच्चों जहां जहां x है वहां वहां हमें रख देना है माइनस वन। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बे-, तो बच्चों हम कर रहे हैं अपना थर्ड पार्ट सॉल्व। तो देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, जहां पर भी हमारा x था वहां पर हमने कर दिया अपने माइनस वन का मल्टीप्लाई। आप देखिए यहाँ मैं करने जा रही हूँ जो मैंने आपको रिमार्क बताए थे वही यूज। आप देखिए फटाफट, हमें पता है कि वन को n number of time multiply कीजिए भाई प्रोडक्ट तो आना है वन ही, ठीक है। अब लेकिन हमें क्या ध्यान देना है कि साइन क्या होगा, तो साइन आप ध्यान से देखिए कि भाई हमारा है बेस निगेटिव, लेकिन पावर क्या है भाई, पावर तो है हमारी इवन, यानी कि जब हम minus one into minus one करेंगे तो ये आ जाएगा प्लस वन। क्लियर हो गया होगा, मैंने आपको रिमार्क भी यूज करके बताया है, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए अब करते हैं यहाँ पे, अब ये प्लस का टू और माइनस का वन, तो फाइनल भैया पहले हम लिख लेते हैं साइन, तो प्लस इंटू माइनस तो हो गया भाई माइनस, और टू इंटू वन आ गया ये देखिए माइनस का टू। बहुत ध्यान देने वाली बात क्या है, केवल साइन, और जब आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो कोई भी कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और ये यहाँ पे प्लस का वन। आप देखिए भाई हमारे पॉजिटिव पॉजिटिव को हम पहले ऐड कर लेते हैं, तो ये देखिए प्लस वन और ये प्लस वन हमने टुगेदर लिख लिया और ये minus two as it is. अब प्लस वन प्लस वन हो गया भाई प्लस टू और माइनस टू, तो फाइनल हमारे ये दोनों कैंसिल होके आंसर हो गया जीरो। तो कितना आसान क्वेश्चन था और आंसर भी हमारा आया सुपर डुपर सिंपल। तो चलिए करते हैं अब इसका फोर्थ पार्ट। आप देखिए बच्चों फोर्थ पार्ट में जहां भी x है वहां हम क्या कर देंगे, रख देंगे अपनी वैल्यू माइनस वन।
अब देखिए बच्चों, बहुत ध्यान देने वाली बात क्या है कि भाई यहाँ पर भी हम यूज करेंगे अपने इंटीजर कॉन्सेप्ट को। तो देखिए यहाँ पर चलिए एक बार और रिवाइज करा देती हूँ क्या कि आपकी जब बेस है नेगेटिव और पावर है इवन तो प्रोडक्ट आता है हमेशा पॉजिटिव। तो चलिए फटाफट लिखते हैं टू इंटू, और ये देखिए मैं डायरेक्टली ही लिख देती हूँ क्योंकि वन को n number of times multiply कीजिए, प्रोडक्ट तो भाई आना है वन ही। तो ये देखिए मैंने कर दिया प्लस वन और ये देखिए minus minus plus one minus two. अब देखिए यहाँ पर क्या हो गया, ये टू वन जा two plus one minus two. Clear हुआ होगा, बिल्कुल क्लियर हुआ होगा। आप देखिए two plus one minus two, आप देखिए ये सॉल्व किया तो हमारा आंसर आ गया। क्लियर हो गए होंगे ये सारे के सारे पार्ट्स, और जो मैं आपसे कह रही हूँ प्रैक्टिस करने के लिए उनको आप प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर फोर। तो देखते हैं भाई फटाफट कि क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है। If a equals to 2 and b equals to minus 2, find the value of। अब यहाँ पर भी हमें कितने पार्ट्स दिए गए हैं, थ्री पार्ट्स दिए गए हैं। क्या मैं सारे सॉल्व करूं? नहीं करने चाहिए ना, बिल्कुल कुछ तो आप भी प्रैक्टिस करिएगा। और देखिए आप करेंगे फर्स्ट पार्ट को प्रैक्टिस और मैं करती हूँ आपके लिए सेकेंड एंड थर्ड, और वो भी मैं अकेले नहीं कर रही हूँ, आप और हम साथ में मिलके कर रहे हैं। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। आप देखिए यहाँ पर हमारा जहां भी ए है वहां पर हमें क्या रखना है भाई, टू, और जहां पर भी बी है वहां रखना है हमें माइनस टू। तो बहुत केयरफुली हम रखेंगे अपनी वैल्यूज को, फिर तो आंसर आना ही है हमारा करेक्ट। तो देखिए बच्चों बहुत ध्यान से मैंने जहां भी ए था वहां पर रखा भाई प्लस टू, और जहां पर भी बी था वहां पर मैंने रखा माइनस टू। तो देखिए ए स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर, ए बी यानी इनके बीच में क्या साइन है, मल्टीप्लिकेशन साइन है, तो two into minus two plus, और ये देखिए यहाँ पे भाई हमारा बी क्या था माइनस टू, तो माइनस टू का होल स्क्वायर। सारी वैल्यूज रख ली सही से, अब तो हम इसे सॉल्व कर ही लेंगे। तो चलिए फटाफट सॉल्व करते हैं। अब देखिए बच्चों फटाफट मैंने इसको सॉल्व किया, तो टू का स्क्वायर क्या हो गया भाई, टू इंटू टू फोर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे भाई सबसे पहले हमने लिख लिया अपना साइन, तो plus into minus minus two two जा फोर। अब ये देखिए यहाँ पे प्लस इंटू माइनस, और यहाँ पर हमारा क्या था माइनस टू का होल स्क्वायर, तो भाई माइनस टू का होल स्क्वायर क्या हो गया हमारा minus two into minus two, तो ये आ गया भाई हमारा प्लस का फोर। अब देखिए मैंने अपनी सारी वैल्यूज लिख ली, अब फटाफट इनको साइन के बेसिस पर सॉल्व करते हैं। तो ये देखिए ये प्लस का फोर है, ये माइनस का फोर है, और ये देखिए plus into plus plus four.
अब देखिए ये दोनों कैंसिल हो गए भाई, प्लस का फोर और माइनस का फोर क्या हो जाएगा हमारा जीरो, और बचा हमारा सिर्फ प्लस फोर, तो वो हमने लिख दिया। एक और तरीका है, आप, आप क्या करिए, पहले अपने सारे पॉजिटिव टर्म्स को ऐड कर, पॉजिटिव वैल्यूज को ऐड कर लीजिए, जो कि हमारी फोर प्लस फोर एट और एट माइनस फोर हो जाएगा हमारा प्लस का फोर और फोर। तो देखिए आ गया ना हमारा आंसर, क्योंकि हमने नहीं की कोई भी कैलकुलेशन में मिस्टेक। अब करते हैं इसके थर्ड पार्ट को सॉल्व। अब देखिए बच्चों, हम करने जा रहे हैं अपना थर्ड पार्ट। तो भाई जहां भी ए है वहां हम क्या रख देंगे टू, तो टू का स्क्वायर माइनस, और ये देखिए माइनस टू का होल स्क्वायर। बहुत ध्यान से हमें ये करना होता है, क्योंकि अगर मैंने यहाँ पर ही मान लीजिए कुछ गड़बड़ कर दी तो भाई आंसर तो आ ही जाएगा रॉन्ग, आना भी चाहिए क्योंकि हम कर रहे हैं मिस्टेक। तो भाई करना है बहुत ध्यान से जो भी आप काम कर रहे हो। तो यहाँ पर हम कर रहे हैं सम को सॉल्व, तो करेंगे पूरे ध्यान से। अब देखिए बच्चों, हमने यहाँ पर फटाफट रख दी वैल्यूज और फिर इनको किया सॉल्व। तो भाई आप सबको मैं ये बार-बार रिमार्क याद दिला रही हूँ कि जब हमारा बेस होता है पॉजिटिव, ये तो है पॉजिटिव, और हमारी पावर होती है इवन, तो हमारा प्रोडक्ट आता है हमेशा प्लस। और अगर आप ऐसे भी देखेंगे तो टू इंटू टू वाई क्या होता है, फोर होता है, तो वही तो हमने लिख दिया। अब देखिए यहाँ पर भी मुझे पता है टू इंटू टू होता है फोर, साइन की बात रही तो मैंने फटाफट देखा कि भाई बेस है नेगेटिव लेकिन पावर है इवन, तो हंड्रेड वन परसेंट हमारा आएगा प्रोडक्ट प्लस, ठीक है। और आप वैसे भी देख लीजिए कि minus two into minus two भाई क्या होगा, minus minus plus and two two ज़ा फोर, ठीक है। अब देखिए प्लस इंटू माइनस हो गया माइनस, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस का फोर और प्लस का फोर, क्या हो गया आंसर, जीरो। तो ये क्वेश्चन भी हो गया सॉल्व। और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, लेकिन आप करेंगे प्रैक्टिस वाले सम्स अपने आप से। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर फाइव। तो ध्यान से देखिए भाई क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कहा जा रहा है। When a equals to 0, b equals to minus 1, find the value of the given expressions. अब इसमें भी दिए गए हैं भाई हमें कितने पार्ट्स, फोर पार्ट्स। तो क्या मुझे सारे पार्ट्स करने की जरूरत है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मेरे स्टूडेंट्स हैं बहुत ही इंटेलिजेंट। तो मैं करती हूँ केवल सेकंड एंड थर्ड पार्ट को सॉल्व, आप करिएगा practice first and fourth part. तो चलिए हम और आप मिलकर करते हैं सेकंड एंड थर्ड पार्ट। अब देखिए बच्चों, हम करने जा रहे हैं अपना सेकंड पार्ट और हमें बहुत ध्यान से रखनी है अपनी ए और बी की वैल्यूज। तो चलिए शुरू करते हैं। टू इंटू, अंडरस्टूड है भाई कि टू और ए स्क्वायर के बीच में क्या साइन है, मल्टीप्लिकेशन साइन है, क्योंकि हमारे जब Algebraic Expressions की बात होती है तो ईच टर्म में जितनी भी वैल्यूज हैं उनके बीच में क्या साइन है, मल्टीप्लिकेशन साइन है। तो देखिए ये हो गया हमारा ज़ीरो स्क्वायर प्लस बी हो गया हमारा माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है, और ये देखिए प्लस वन। आप देखिए ये हो गया ज़ीरो प्लस, तो भाई बच्चों देखिए यहाँ पर हमारा वन है और वन के साथ कोई वेरिएबल नहीं है, तो भाई हमने इसको एज इट इज लिख लिया। अब देखिए टू इंटू जीरो का स्क्वायर यानी ये जीरो हो गया, ठीक है, बहुत ही आसान है। अब देखिए यहाँ पे हमारा ये माइनस वन का स्क्वायर, तो देखिए यहाँ पे फिर से मैं आपको वो एक रिमार्क याद दिला देती हूँ कि बेस है हमारा नेगेटिव और पावर है हमारी इवन, तो प्रोडक्ट आएगा हमारा प्लस। और वैसे भी देख लीजिए आप minus one into minus one क्या हो जाएगा हमारा प्लस का वन, ठीक है। अब प्लस इंटू प्लस भाई हो गया प्लस वन, और ये देखिए एक हमारा ये था प्लस वन, तो यही मैंने यहाँ पर लिख लिया। तो आंसर हमारा आ गया प्लस टू, या आप इसको लिख सकते हैं सिर्फ टू भी। तो आई होप ये क्वेश्चन भी हो गया होगा आपको अच्छे से क्लियर। आप करते हैं अपना थर्ड पार्ट। तो बच्चों आप देखिए थर्ड पार्ट में फटाफट से रख देते हैं हम अपने ए और बी की वैल्यू, जो कि है जीरो एंड माइनस वन। तो जहां भी ए है क्या रखेंगे जीरो, और जहां भी हमारा बी है वहां पे हम सब्स्टिट्यूट करेंगे माइनस वन। तो चलिए फटाफट करते हैं। आप देखिए बच्चों भाई जहां भी हमारा ए था रख दिया जीरो, और जहां भी हमारा बी था रख दिया माइनस वन, यानी कि सब्स्टिट्यूट कर दिया। अब तो भाई बहुत ही कॉमन सेंस वाली बात है कि भाई सारे के सारे हैं हमारे मल्टीप्लिकेशन में, और अगर चाहे कुछ भी मल्टीप्लिकेशन में और उनके साथ अगर जीरो हो तो भाई वो पूरा का पूरा प्रोडक्ट हो जाता है जीरो, यानी कि इस टर्म की वैल्यू हो गई जीरो, इसकी भी हो गई जीरो और इसकी भी हो गई जीरो, क्योंकि जीरो है तो प्लस और माइनस कुछ फर्क नहीं पड़ता। वैसे आप चाहें तो आप अपना प्लस और माइनस देखकर लिख सकते हैं। अब देखिए जैसे कि यहाँ पर क्या था, ये हमारा फाइनल आंसर आ गया जीरो, तो यही था हमारा इसका आंसर। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको सेकेंड एंड थर्ड पार्ट हो गया होगा अच्छे से क्लियर, और जो मैंने आपको दिए हैं यानी कि first and fourth part practice के लिए, उनको आप प्रैक्टिस जरूर करिएगा। चलो बच्चों अब हम आ गए अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स फटाफट देखते हैं कि भाई क्या कह रहा है, और हम और आप मिलकर करते हैं इसको solve. Simplify the expressions and find the value of x is equal to two. अब यहाँ पे x की वैल्यू क्या है भाई, x की वैल्यू है टू। तो चलिए फटाफट जहां जहां x होगा वहां पर रखेंगे वैल्यू और सॉल्व कर लेंगे अपने क्वेश्चंस को। लेकिन यहाँ पर कितने पार्ट्स हैं भाई, फोर पार्ट्स हैं। तो क्या मैं सारे सॉल्व करूं? बिल्कुल नहीं करूंगी। आप करेंगे फर्स्ट एंड थर्ड पार्ट को प्रैक्टिस और मैं आपके लिए सॉल्व करूंगी सेकंड एंड फोर्थ पार्ट, यानी कि हम और आप मिलकर करेंगे सेकंड एंड फोर्थ पार्ट को सॉल्व। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए बच्चों अब हमारे सेकंड पार्ट में जहां भी x है वहां हम रख देंगे अपनी वैल्यू टू। तो चलिए सब्स्टिट्यूट करते हैं x इक्वल टू टू, जहां पर भी हमारे इस एक्सप्रेशन में है वेरिएबल x।
तो देखिए फटाफट हमने अपनी सब्स्टिट्यूट की वैल्यूज और भाई सॉल्व कर लिया। तो देखिए x की वैल्यू रखी यहाँ पर टू और ये ऑलरेडी टू था, तो देखिए ब्रैकेट में हमने किया टू प्लस टू और यहाँ पर भी देखिए हमारा प्लस का ही टू है तो हमने भाई प्लस फाइव है और यहाँ पे टू रख दिया और ये माइनस सेवन। अब देखिए यहाँ पे ये टू प्लस टू फोर हो गया, जल्दी से मल्टीप्लाई किया, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर भी हमारा फाइव टू ज़ा टेन आ गया और ये माइनस सेवन। अब देखिए इसको मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया ट्वेल्व, ये हमारा टेन और ये है माइनस सेवन। हमने इसको फटाफट क्या किया, इंटीजर कॉन्सेप्ट के हिसाब से सॉल्व कर लिया। तो यहाँ पे भाई हमारा ये प्लस का है और ये माइनस का है, जैसे ही सॉल्व किया हमारा आंसर आ गया फिफ्टीन। तो था ना कितना आसान क्वेश्चन। अब करते हैं इसका फोर्थ पार्ट सॉल्व। तो चलिए बच्चों करते हैं अपना फोर्थ पार्ट। तो फोर्थ पार्ट में जहां जहां x है वहां पर हम वैल्यू रख देंगे टू। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए बच्चों जहां जहां x था वहां रख दी वैल्यू हमने अपनी टू। तो देखिए यहाँ पे टू तो ऑलरेडी था, फोर भाई हमारा आउटसाइड ब्रैकेट है तो उसे एज it is रहने दिया, सबके बीच में क्या साइन है, मल्टीप्लिकेशन साइन है। टू इंटू यहाँ पर हमने किया टू और फिर ये माइनस वन, फिर ये यहाँ पे प्लस थ्री का ये था ही और एक्स की वैल्यू हमने रख दी टू और ये प्लस का इलेवन एज it is, क्योंकि इसके साथ नहीं है हमारा वेरिएबल एक्स, ठीक है। आप देखिए भाई इसको इंटीजर कॉन्सेप्ट से सॉल्व किया तो ये देखिए फोर एज it is रहा, ये फोर माइनस वन हो गया, ये प्लस का देखिए थ्री टू ज़ा सिक्स हो गया और ये प्लस का इलेवन। अब ये देखिए फोर माइनस वन करते ही हमारा थ्री आ गया, तो ये फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और ये देखिए सिक्स और ये देखिए इलेवन, जैसा था वैसा ही लिख लिया, ठीक है। आप देखिए सारे प्लस के हैं तो भाई हुआ ऐड, और जब हमने इनको ऐड किया तो वैल्यू आ गई हमारी ट्वेंटी नाइन और यही हो गया इसका फाइनल आंसर। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको क्लियर हो गए होंगे सेकंड एंड फोर्थ पार्ट। कौन से पार्ट आपको करने हैं प्रैक्टिस, फर्स्ट एंड थर्ड, तो आप प्रैक्टिस जरूर करिएगा। तो देखिए यहाँ पर हमें टोटल कितने पार्ट्स दिए गए हैं, फाइव पार्ट्स दिए हैं, तो सारे तो मैं नहीं सॉल्व करने वाली हूँ। मैं करती हूँ आपके लिए सारे ऑड नंबर वाले पार्ट्स, यानी कि first, third and fifth, second and fourth आप करेंगे प्रैक्टिस। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपने फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन। तो देखिए बच्चों क्लियरली हम पहले पढ़ लेते हैं क्वेश्चन को। Simplify these expressions and find their values if x equals to 3, a equal to minus 1 and b equals to minus 2. अब आप अगर इन सारे एक्सप्रेशंस को देखें तो इसमें हमें कहीं ना कहीं आपको दिखेगा कोई वेरिएबल x है तो कोई हमारा a है और कहीं पर हमारा a और b दोनों ही हैं। तो भाई हम जब भी कोई भी वेरिएबल सॉल्व कर रहे हैं तो हमें रखनी है उसकी वैल्यू, यानी कि सब्स्टिट्यूट करनी है उसकी वैल्यू बहुत ध्यान से, जो हमें दी गई है वही हम सब्स्टिट्यूट करेंगे तभी हमारा आंसर आएगा करेक्ट, नहीं तो सारी की सारी हमारी जो हार्ड वर्क है वो हो जाएगी वेस्ट। तो चलिए शुरू करते हैं अपना फर्स्ट पार्ट। आप देखिए हमें क्या दिया गया है, ठीक है, तो मैंने लिख दिया substituting x equals to three in the given expression, ठीक है। अब देखिए जहां जहां भी x है वहां हम रख देंगे थ्री। तो चलिए करते हैं। अब इन दोनों के बीच में तो आपको पता ही है, काफी प्रैक्टिस कर चुके हैं। इन इन दोनों के बीच में हमारा है मल्टीप्लीकेशन, तो x की जगह मैंने रख दिया थ्री, ठीक है, माइनस फाइव, यहाँ पे देखिए ये माइनस ऑलरेडी है और ये प्लस का थ्री है, ठीक है, क्योंकि कोई साइन नहीं है बिफोर द नंबर, तो ये प्लस और ये देखिए प्लस नाइन, ठीक है। अब देखिए फटाफट हमने किया मल्टीप्लाई, तो थ्री इंटू थ्री, क्योंकि प्लस का थ्री है, साइन का को कोई चेंज नहीं होगा, तो ये हो गया थ्री थ्री का नाइन, ये हो गया माइनस का फाइव, और ये देखिए माइनस का थ्री और ये प्लस का नाइन, ठीक है। अब देखिए आप एक तरीका क्या है, आप सारे के सारे अपने पॉजिटिव वैल्यूज को एक तरफ ऐड कर लीजिए और नेगेटिव वैल्यूज को एक तरफ, क्योंकि पॉजिटिव पॉजिटिव भी ऐड होती हैं और भाई इंटीजर कॉन्सेप्ट से नेगेटिव नेगेटिव भी हमारी ऐड होती है, लेकिन माइनस साइन रहता है, ठीक है। तो चलिए वही कर लेते हैं। तो हमारा यहाँ पे नाइन ये कैसा है, जो फर्स्ट वाला नंबर है ये हमारा पॉजिटिव है और इसके साथ ये वाला हमारा क्या है, प्लस, तो यानी नाइन प्लस नाइन हमने ये लिख लिया। और देखिए सारे नेगेटिव को मैं थोड़ा सा ट्राइंगल बना देती हूँ ताकि आपको बिल्कुल कंफ्यूजन ना हो, इनको एक तरफ लिख लिया, ठीक है। तो ये देखिए नाइन प्लस के लिख लिए और ये माइनस के लिख लिए। अब देखिए प्लस के ऐड कर लिए तो ये आ गया एटीन, माइनस के ऐड किए तो ये हो गया माइनस का एट, फाइव प्लस थ्री एट, और देखिए माइनस का लगा हुआ साइन, ठीक है। अब एटीन माइनस एट हो गया टेन, यानी कि हमारी वैल्यू आ गई ऑफ द गिवन एक्सप्रेशन, यानी कि फर्स्ट पार्ट के एक्सप्रेशन की for variable x equal to three ten. Clear हो गया होगा। आप करते हैं इसका थर्ड पार्ट। तो देखिए बच्चों हमें a की वैल्यू दी गई है माइनस वन, तो मैंने लिख दिया substituting a equals to minus one in the given algebraic expression. तो चलिए फटाफट जहां भी a है वहां पर हम क्या रखेंगे, माइनस वन, और माइनस है तो हम हो जाएंगे एक्स्ट्रा केयरफुल। तो देखिए बच्चों फटाफट हमने जहां भी a था वहां पर रख दिया माइनस वन, और क्योंकि माइनस वन है तो मैंने ब्रैकेट भी लगा दिया है, ठीक है। इन दोनों के बीच में मल्टीप्लीकेशन साइन है वो कर दिया। आप देखिए यहाँ पर भी ये देखिए a की जगह मैंने माइनस वन रखा और बाकी जो कांस्टेंट वैल्यूज थी वो एज इट इज लिख दी। आप देखिए यहाँ पे हो गया माइनस का थ्री, क्योंकि प्लस इंटू माइनस माइनस और थ्री इंटू वन थ्री, ठीक है। ये देखिए प्लस का फाइव और ये देखिए माइनस का माइनस माइनस हो गया हमारा प्लस एट इंटू वन हो गया एट, और ये देखिए प्लस का वन। आप देखिए फाइनली मैंने अपना नेगेटिव वाला एज इट इज लिख लिया, क्योंकि वहां पे और यहाँ पर कोई भी हमारी नेगेटिव वैल्यू है नहीं। ये सारे प्लस के थे, इनको ऐड किया फटाफट और इनकी वैल्यू आ गई हमारी फोर्टीन, ठीक है, ठीक है। उसके बाद देखिए हमने फोर्टीन माइनस थ्री किया, क्यों किया, क्योंकि भाई हमारा यहाँ पर आ गया इंटीजर कॉन्सेप्ट। कैसे कि ये एक है प्लस का और एक है माइनस का, तो हम कर देते हैं सब्ट्रैक्ट और साइन फॉलो होता है जो भी हमारी बिगर वैल्यू है उसके आगे क्या साइन है। तो ये प्लस ये वाली 14 वैल्यू हमारी बड़ी है और इसके आगे प्लस है तो आ गया प्लस और 14 माइनस थ्री हो गया 11, जिसको आप लिख सकते हैं प्लस 11 और 11 भी, ये मैं आपको बता चुकी हूँ। तो I hope ये भी हो गया होगा आपको अच्छे से क्लियर। और अब करते हैं इसका फिफ्थ पार्ट, और जो पार्ट मैंने आपको बोले यानी कि सेकेंड एंड फोर्थ, वो आप प्रैक्टिस जरूर करना। तो बच्चों आप देखिए हमारे फिफ्थ पार्ट में है ए और बी दोनों ही वेरिएबल, तो हमें हमें सब्स्टिट्यूट करनी है अपने ए और बी की वैल्यूज। तो लिख दिया मैंने यहाँ पर substituting a equals to minus one and b equals to minus two in the given algebraic expression. तो चलिए भाई, हमने जहां भी ए था, यहाँ पर ए था टू ए, यानी कि ए की जगह रखा माइनस वन, माइनस का टू ए और यहाँ पर बी है और बी की वैल्यू क्या है हमारी माइनस टू, तो यहाँ पर रख दिया हमने माइनस टू। फिर ये देखिए माइनस फोर में कोई भी वेरिएबल नहीं है, ये दोनों ही कॉन्स्टेंट है, ये भी माइनस फाइव कॉन्स्टेंट है, और ये देखिए प्लस हमारा a की वैल्यू थी माइनस वन और ये रख दी हमने यहाँ पर, ठीक है। अब हमें अपने इंटीजर कॉन्सेप्ट से इसको करना है सॉल्व। तो देखिए यहाँ पर हो गया ये प्लस इंटू माइनस माइनस, सबसे पहले साइन लिख लेते हैं, फिर इसका टू इंटू वन टू, ठीक है। सिमिलरली देखिए माइनस इंटू माइनस प्लस हो गया, टू टू जा फोर हो गया। अब ये देखिए माइनस का फोर माइनस का फाइव कॉन्स्टेंट है, एज it is लिख गया, प्लस इंटू माइनस ये हो गया माइनस वन। क्लियर? बिल्कुल क्लियर होना चाहिए क्योंकि भाई इंटीजर कॉन्सेप्ट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे फटाफट हमने सारे नेगेटिव टर्म्स लिख लिया और पॉजिटिव को एक तरफ लिख लिया, ठीक है। तो जितने भी हमारे नेगेटिव वैल्यूज थी क्या क्या है, minus two, minus four, minus five, minus one, कैसे पता चल गई? जिनके जो वैल्यूज के आगे माइनस साइन है भाई वही हमारी नेगेटिव वैल्यूज, तो वो हमने लिख ली, और प्लस का हमारा फोर एज it is. और ये देखिए माइनस का ट्वेल्व प्लस फोर, इसको सब्ट्रैक्ट किया तो ये देखिए अब यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट आ गया, इंटीजर का वो वाला कॉन्सेप्ट कि one positive one negative, we always subtract and sign followed by the bigger value, ठीक है। तो बिगर वैल्यू है एब्सोल्यूट टर्म में ट्वेल्व, तो वहां हमारा माइनस, तो वहां पे आंसर में आएगा माइनस और ट्वेल्व माइनस फोर हो गया एट, तो इसका आंसर आ गया हमारा माइनस एट। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि क्वेश्चन नंबर सेवन के आपको जो पार्ट मैंने पढ़ाए हैं वो हो गए होंगे अच्छे से क्लियर। और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो बच्चों हम करने जा रहे हैं अपना क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट में भी हमें दिए गए हैं टू पार्ट्स, तो मैं आपके लिए कर देती हूँ सेकंड पार्ट सॉल्व और फर्स्ट पार्ट आप करना प्रैक्टिस, ठीक है। तो चलिए फटाफट आप और हम मिलकर करते हैं इसके सेकंड पार्ट को सॉल्व। तो देखिए बच्चों, हमें दी गई है p की वैल्यू माइनस टेन और हमें इस एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड करनी है। तो बहुत ही आसान है भाई, जहां जहां हमारा यहाँ पर इस एक्सप्रेशन में p है वहां पर हम रख देंगे अपनी वैल्यू माइनस टेन। तो चलिए फटाफट करते हैं। तो बच्चों substituting p equals to minus ten in the given expression, तो चलिए फटाफट रख देते हैं अपना p equals to minus ten. तो देखिए सबसे पहले p square, तो भाई माइनस टेन का स्क्वायर, ठीक है, फिर माइनस टू और हमारा p की वैल्यू है माइनस टेन और भाई माइनस हंड्रेड तो हमारा कांस्टेंट वैल्यू है, यानी न्यूमेरिकल वैल्यू है, उसको एज it is लिख लिया। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको, जब आपको अपनी प्रीवियस एक्सरसाइजेस इसी चैप्टर की सॉल्व करा रही थी तो बताया था कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिमार्क है कि अगर आपका बेस नेगेटिव है, जो कि आपने एक्सपोनेंट एंड पावर चैप्टर में पढ़ा होगा, अगर आपका बेस नेगेटिव है और पावर इवन है तो प्रोडक्ट आता है हमेशा हमारा पॉजिटिव, ठीक है। यानी कि टेन का स्क्वायर हो गया हमारा हंड्रेड और साइन होगा प्लस। अगर आप मान लीजिए एग्जाम में थोड़ा सा हरी भरी में है और आपको ये वाली चीज यानी ये रिमार्क रिकॉल नहीं हो रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप भाई फटाफट minus ten into minus ten कर दीजिए, ठीक है, कर दिया। अब देखिए माइनस टेन, तो यहाँ पे हम डायरेक्टली लिख देते हैं minus into minus plus two into ten twenty, और ये देखिए माइनस का हंड्रेड एज इट इज है, ठीक है। अब देखिए minus into minus plus ten into ten hundred, ठीक है, प्लस ट्वेंटी माइनस हंड्रेड। अब देखिए एक तरीका तो ये है भाई, अपने प्लस प्लस के ऐड कर लीजिए और फिर उसमें से माइनस का सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। एक तरीका और है बहुत आसान भाई, हम इतना क्यों करें, हमें दिख रहा है कि ये प्लस का हंड्रेड और ये माइनस का हंड्रेड है, तो ये तो यहीं कैंसिल हो गए क्योंकि सेम वैल्यूज हैं और साइन है डिफरेंट, यानी प्लस और माइनस, तो ये हो गए कैंसिल। तुम्हारा क्या बचा, हमारा बचा सिर्फ प्लस ट्वेंटी, जिसको हम लिख सकते हैं और ट्वेंटी, तो इसका आंसर हो गया हमारा सिर्फ ट्वेंटी, ठीक है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये क्वेश्चन हो गया होगा आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर, और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों अब देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, what should be the value of a if the value of 2x square plus x minus a equals to five। ये आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। When x equal to zero। तो क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं भाई, ये कहा जा रहा है कि इस एक्सप्रेशन की वैल्यू अगर हमारी इक्वल्स टू फाइव है तो हमें अपने a की वैल्यू फाइंड करनी है x को जीरो रख के, ठीक है। ये कह रहा है ये क्वेश्चन, तो चलिए यही हम कर देते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है हमारे लिए क्योंकि क्वेश्चन हमें आ गया है समझ में। तो देखिए बच्चों, मैंने आपके क्वेश्चन को और सिंपल लैंग्वेज में लिख दिया है। क्या लिख दिया है, finding value of a when two x square plus x minus a equals to five where x equals to zero, यानी कि जहां जहां x है वहां रखना है हमें जीरो और फाइंड करनी है अपने a की वैल्यू। तो अब हो गया होगा क्वेश्चन आपको और भी क्लियर। तो चलिए फटाफट कर देते हैं अब इसको सॉल्व। तो जहां भी हमारा x है वहां पर हम सब्स्टिट्यूट करेंगे ज़ीरो। तो देखिए बच्चों, जहां जहां हमारा x था वहां वहां हमने रख दिया ज़ीरो। तो यहाँ पे x स्क्वायर था, ये हो गया ज़ीरो स्क्वायर, ये था भाई ज़ीरो, और यहाँ यहाँ था x तो ये हो गया हमारा ज़ीरो और minus a equal to five. अब देखिए भाई हमारा ज़ीरो का स्क्वायर क्या होगा, ज़ीरो ही होगा। कितने n term, n number of times भी आप ज़ीरो को मल्टीप्लाई करें तो भाई आना है आंसर तो ज़ीरो ही। इवन अगर आपके सारे नंबर्स हैं और उनके बीच में कहीं एक ज़ीरो भी लिखा हुआ है तो वो पूरा का पूरा एक्सप्रेशन दे देता है हमें ज़ीरो आंसर, ठीक है। तो देखिए ये हो गया ज़ीरो, ये हो गया ज़ीरो और ये minus a as it is और ये फाइव, ठीक है। अब माइनस ए इक्वल टू आ गया फाइव। अब यूजुअली कहते हैं कि भाई हमसे पूछी गई है वैसे भी ए की वैल्यू और ये है हमारे माइनस ए की वैल्यू। और वैसे भी अगर आप कभी भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो ट्राई करें कि आपका जो ए है वो हमेशा आए, यानी आपकी जो वेरिएबल की वैल्यू है वो हमेशा आए पॉजिटिव, मतलब वेरिएबल जो हो वो हो हमेशा पॉजिटिव फॉर्म में, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अगर ये नेगेटिव है तो इसको आप बना सकते हैं पॉजिटिव। कैसे बना सकते हैं भाई, देखिए अगर मैं इसके दोनों ही साइड्स को माइनस वन से डिवाइड कर दूं तो देखिए माइनस माइनस कैंसिल हो गया और मेरा ए बन गया पॉजिटिव, और यहाँ पर भी ये प्लस का फाइव था और मैंने इसको माइनस वन से डिवाइड किया तो हमारे ए की वैल्यू आ गई माइनस फाइव। क्यों किया मैंने ये, क्योंकि हमें फाइंड करनी थी क्लियरली अपने ए की वैल्यू, यानी कि पॉजिटिव ए की वैल्यू। अगर हमसे नेगेटिव कहा जाता कि भाई माइनस ए की वैल्यू फाइंड करिए तो हम यहीं पर एज इट इज यही आंसर लिख देते। तो अगर आपको कभी भी किसी भी नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव बनाना है या अ, अगर वो नेगेटिव फॉर्म में है तो आप उसको डिवाइड कर दीजिए। क्यों मैंने लिया माइनस वन, क्योंकि वन से किसी को भी डिवाइड करते हैं हमें मिलता है सेम नंबर, और अगर आपने सेम साइन लिया है तो वो हो जाते हैं कैंसिल। तो आई होप ये क्वेश्चन भी हो गया होगा आपको अच्छे से क्लियर, और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो बच्चों अब हम आ गए हैं इस क्लास के लास्ट क्वेश्चन पे, तो चलिए फटाफट इसको भी सॉल्व करते हैं ध्यान से, ठीक है। Simplify the expression and find its value when a equals to five and b equals to minus three, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमें सिंप्लीफाई करना है, फिर हमें उसमें जहां भी a है वहां रखना है फाइव और जहां भी b है वहां पर रखना है माइनस थ्री। तो क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, बहुत ही आसान है। तो चलिए सबसे पहले इसको कर लेते हैं सिंप्लीफाई। तो देखिए ये कुछ इस तरह से दिया गया ना हमें एक्सप्रेशन, इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम कर सकते हैं टू ए स्क्वायर, क्योंकि इन दोनों के बीच में ये ब्रैकेट में जो चीज है और इसके बाहर जो ये कांस्टेंट वैल्यू है, इन दोनों के बीच में है भाई मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो देखिए two a square plus two a b plus three, देखिए इसके केवल ईच टर्म के साथ टू मल्टीप्लाई होगा, यानी जो वैल्यू हमारी ब्रैकेट में है और उसके बाहर जो वैल्यू है बस उसी का वहीं तक ही मल्टीप्लाई होगा, ये जाके यहाँ बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि ये सेपरेट हो गया हमारा टर्म प्लस से, ठीक है। अब देखिए प्लस थ्री और ये देखिए माइनस का ए बी ठीक है, आप देखिए ये दोनों हमारे किस तरह के टर्म्स हैं, ये हमारे हैं लाइक टर्म्स। ठीक है, तो अब इनके बीच हम कर सकते हैं ऐड और सब्ट्रैक्ट। तो ये लिख लिया हमने as it is two A square plus three और ये देखिए प्लस का टू ए बी और माइनस का ए बी। ठीक है, अब देखिए ये एज इट इज आ गया two A square plus three और ये देखिए two A B minus A B क्या हो गया यहाँ पर, प्लस का ए बी। ठीक है, ये कैसे आ गया इस पर आपको बता देती हूँ। ये देखिए कांस्टेंट वैल्यूज यहाँ पर क्या है, यहाँ पे न्यूमेरिकल कोफिशिएंट है माइनस वन। ठीक है, तो टू माइनस वन और ए बी, तो देखिए टू माइनस वन हो गया हमारा वन, ए बी जिसको हम लिख सकते हैं ए बी बी। तो ये इस तरह से कुछ आ गया और इतनी प्रैक्टिस कर लिया तो ये अब आपको अच्छे से आ भी जाना चाहिए। आप देखिए क्या ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया? बिल्कुल नहीं हो गया। क्या मिस आउट हो गया हमसे, जो आप लोग अधिकतर हरी भरी में एग्जाम में कर देते हैं कि भाई हमने यहाँ तक कर दिया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। बिल्कुल नहीं हो गया भाई, हमारे तो यहाँ पर a इक्वल्स टू फाइव और b equals to minus three रख के इस एक्सप्रेशन की वैल्यू को फाइंड करना है। तो चलिए करते हैं और तब हो जाएगा ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट। तो चलिए रखते हैं फटाफट टू इंटू जहां जहां हमारा a है वहां मैं सब्सिट्यूट कर रही हूँ फाइव, ठीक है, और जहां b है वहां पे करूंगी माइनस थ्री। तो देखिए a की वैल्यू फाइव और यहाँ पे a स्क्वायर था तो फाइव का स्क्वायर, ठीक है, प्लस थ्री हमारा कांस्टेंट वैल्यू है, फिर देखिए प्लस ए भी हमारा क्या है फाइव इंटू माइनस थ्री, क्योंकि a की वैल्यू है फाइव और b की वैल्यू है माइनस थ्री। आप चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं फाइव इंटू माइनस थ्री, कुछ गलत नहीं है, ठीक है, a इंटू बी, ठीक है। अब देखिए ये तो बहुत ही आसान है, फाइव का स्क्वायर क्या हो गया, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टू जा फिफ्टी, ठीक है, क्यों टू जा, क्योंकि टू भी तो है यहाँ पे, तो बहुत हरी भरी में आप क्या करोगे केवल ट्वेंटी फाइव लिखा होगा एग्जाम में, तो भाई टीचर कैसे मार्क्स देगी, बिल्कुल नहीं देगी, क्योंकि उसको तो आपको बनाना है एकदम स्मार्ट, और अगर वो आपकी कैलकुलेशन मिस्टेक या किसी भी मिस्टेक पर आपको मार्क्स दे देगी तो आपको सेल्फ रियलाइजेशन नहीं होगा। इसीलिए जब भी जो भी करिए बहुत ध्यान से करिए, ठीक है। और ये देखिए प्लस का थ्री, आप देखिए ये प्लस इंटू माइनस माइनस हो गया और ये हो गया फिफ्टीन। आप देखिए यहाँ पर ये दोनों प्लस किए हैं तो फटाफट हमने ऐड किया तो ये हो गया फिफ्टी थ्री प्लस का और माइनस फिफ्टीन। अब ये क्या आ गया, जैसे ही हमने इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखिए बच्चों हमने सब्ट्रैक्ट किया और यहाँ पर भी हमारा इंटीजर कॉन्सेप्ट चल रहा है, one positive one negative, subtract sign by the bigger value यानी प्लस की, तो ये देखिए हमारा आंसर आ गया थर्टी एट, यानी कि अब हो गया ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आज के सारे क्वेश्चंस आपने मेरे साथ साथ सॉल्व किए होंगे और आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो क्वेश्चंस मैं आपसे कह रही हूँ प्रैक्टिस करने के लिए, उनको आप जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा।
तो भाई बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब ने मेरे साथ इन सारे क्वेश्चंस को अच्छे से समझा होगा और सॉल्व किया होगा। मैं आपसे जल्द मिलूंगी नेक्स्ट क्लास में। आप और हम ऐसे ही मिलते रहेंगे और फिनिश करेंगे पूरा NCERT सॉल्यूशन। और आप सभी जानते हैं LearnoHub फ्री है बट बेस्ट है। Thank you.